तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले कि कौन से मिस्टेक आपको नहीं करनी चाहिए अगर आप से सॉफ़वर सीख रहे होतो, सबसे पहले मिस्टेक कि डेली प्रेक्टिस ना करना, तो समझो जो भी आपने आज सीखा है ट्रेनिंग में, तो आप उसे देली प्रेक्टिस करो, at least half an hour, at least one hour, उसे skip मत करना, क्योंकि अगर आप प्रेक्टिस नहीं करोगे, तो आपको doubt भी नहीं आएंगे, तो अगले session में अगर आपको doubt भी पूछना होगा, तो आपको properly नहीं पूछ पाओगे, और शायद अगली चीज आप connect भी ना कर पाओ, तो अगर किसी case में, अगर आप कहीं busy हो, या किसी function में जा रहे हो, तो make sure करना, at least जब आप free हो जाओ, तो वापिस उसकी practice करके, वापिस doubt पूछ लेना, और दूसरी mistake, most probably करते हैं, कि doubt ना पूछना, अगर आपको कोई भी doubt हो, अगर आपको लगता है, वो doubt logical है, most probably मेरा ऐस doubt logical तब आते हैं, अगर आज आप देख रहे हो, आज आप practice कर रहे हो, तो अभी देखते वक्त या समझते वक्त आपको सबा रहा है, लेकिन जब आप practice करोगे, आप खुद coding करोगे, तो आपको logical doubt आएंगे, तो अगर आप same day doubt नहीं पूछ पाते हैं, क्योंकि आप confident नहीं ह क्या होता है, कि आपका doubt बढ़ता जाता है, at the end आप doubt भी नहीं पूछते हैं, और आपको चीजे समझ में भी नहीं आती है, और तीसरी mistake लोग यह करते हैं, कि अपने trainer से communicate ना करना, अगर समझो कि आपको चीजे समझ में भी आ रहे हैं, अगर आप अपने trainer से communicate नहीं करते है टेक्निकली उनसे बात नहीं करते हैं, समझो कि जो भी यह चीजे चल रहे हैं, टॉपिक्स चल रही हैं, या नॉर्मली भी आप communicate नहीं करते हैं, तो क्या होता है, उसे अपका communication डेवलप नहीं होता, आप साथ वो software skill तो develop कर लेते हो, लेकिन जब interview देते हो, तो आपको communication skill भ होंगे या लग से, तो आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, coming to next point, कि revise ना करना, तो आपको ऐसा लगता है कि वो topic मैंने पहले कर लिया है, उस topic को करने की वापिस ज़रूरत नहीं है, बड़ जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हो, आप पुरानी चीजे ऐसा कर सकते हो, समझो कि आपको Saturday या Sunday, कभी ना कभी आपके training के दौरान ऐसा time मिलता होगा जादा, तो उस time पे आप revise कर सकते हो, आपको पूरा रिवाइस करने की ज़रत नहीं है, जब आपको time मिलता है, पुराना कोई भी एक topic पकड़ लो, उसे revise करो, और next point की, इंटरियो की related preparation ना करना, तो समझो आप technical सीखते हो रहे हो, बट उसे interview में कैसे पूछा जाएगा, interview में कैसे आप उसे answer करोगे, interview में कैसे scenarios आते हैं, आपको ये भी जानना जरूरी है, तो अगर आप जहां से training ले रहे हो, अगर वहां पे interview preparation नहीं होते, mock interviews नहीं होते, तो आप try करो, आप खुझ से questions ढूंट के internet पे, आप solve करने का try करो, एक limit तक जो भी आपने सीखा है उसके under में, क्योंकि अगर आपको training institute से training नहीं परवाइड होते हैं, तो समहाँ आपको training खुझ से करने पड़ेगी, तो देखो, interview में fail होने के मोश्वबली 3 reason होते है, technical, communication और behavior, technical का weightage सबसे ज दोरान आपको बहुत जादा आपनी voice raise नहीं करनी है, बहुत जादा आपको बहुत जादा है, यह बहुत ज़दा में करता है, बहुत ज़दा में करता है, और लास्टीज, आप जब training भी ले रहे हो तो अपने trainer से feedback लेने का try करो, कि आपकी training कैसे चल रही है, आपके trainer को क्य आपके trainer को ज़रूर पता होगा कि आपको कहां स्टेंड करते हो, आपको कहां improve करना चाहिए, बहुत ज़रूर है कि अपने trainer से feedback लेना ठीक है, और trainer से आपको training के दवरान feedback लेना ही है, और feedback कब लेना चाहिए तो आप weekly ले सकते हो, या तो 15 डेज में ले सकते हो, या तो monthly ले और यही चीज आप इंट्रीव में भी कर सकते हो, कि समझो कि आपने XYZ को भी इंट्रीव दिया, तो हर इंट्रीव के बाद एक feedback ले लो, जिससे आपको पदा चलेगा कि आपको कहां आप लाइक कर रहे हो, कहां आपको improve करना है, और दोस्तों लास्ट पॉइंट यह है कि आ जहां से भी training ले रहे हो, make sure करो कि पहले चीज अगर आप सैस सीख रहे हो तो आपको सैस बेस की training मिले, फिर advanced की training मिले, फिर clinical की training मिले, यह तीन चीज में अगर आप clinical के लिए prepare कर रहे हो, ठीक है, और अगर आप प्रोजेक्ट कर लेते हो तो आपके लिए थोड़ा सा बैट प्रेटरी तो नहीं है कि हर सैस की जॉब के लिए आपको एक्जाम देना होगा, अगर आपको कर लेते हो प्रोजेशन पहले से ही, तो आपको एक्जाम देने के भी ऐसा लगता है कि मुझे एक्जाम देना चाहिए तो आप वो दे सकते हो, अगर आपके training में, communication, confidence building, interview preparation, mock interviews, test, और interview related आपको चीज़े गाइड की जाती है, कैसे job find करना है, कैसे CV बनानी है, किस job role पे apply करना है, ये सारी चीज़े भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए, तो last में क्या चीज़े, overview होनी चाहिए, मैं आपको बता देता हूँ, देखो जहां से भी training ले रहे हो, base, advance, clinical, project, base SES के preparation, communication, confidence building, interview preparation, mock interviews, CV making, how to find job and job assistance, खतम होने के बाद भी at least, अगर आपको कोई doubt हो, कोई confusion हो, at least आपको training institute को या वहाँ किसी को भी call करके, आप guidance ले सको कि आप जहां पे भी स्टक हो, situation से कैसे बाहर आओ, तो आशा करता है, इस वीडियो में कुस ना कुछ चानने हो, सीखने जरूर मिला होगा, और कोई doubts या कोई भी question होता, आप मुझे comment में पूच सकते हो, मलते हैं अगले वीडियो में, अब तक के लिए, bye bye everyone